हजारी बाद प्रखंट कटकम सांडिल छेत्र पिलावल दठ्षणी पंचाइच से पंचाइच समीती सदस्य के उमिद्वार मुहम्मद सलाउद दीन उर्फ बबलू से हमारे सम्मधाताने की खास मुलाकार नमस्कार मैं वसिम और जैसा कि आप देख रहे हैं ज सहर्खन में त्रिषणी पंचाइच चुनाओं पे लेकर उमिद्वार अपने अताकत जोके हुए चुनाय मैदान में बाद करते हैं कटकम संडी परखंट के पिलावल दस्ती पंचायद के पंचायद समीती सदस रह चुके हैं आय़ उम्मद से जानते हैं मैं मुहम्मासरावद्दीन पलावल दशनी पंचाथ से पंचाथ समीथी सदस्राइच चुका हूँ और अभी भी पंचाथ समीथी के पथ पर चुनाओं लड़ रहे हैं तो जैसा कि आप बता रहे हैं तो पांच सालों में आप ने किस तरह कार आई, जनता का संग्यान आया है, उसमें हर तरह से हम मिल जूँए लजूब करके पंचात बैठा करके पंचात भावन में सारा संग्यान को दूर किया है होशीज से ही कि हैंं कि हमेशा मिल जूल करके सारक खेस को हैंडल करके अपने से सारको दूर करते हैं और किसी तरह के पंचाइट में किसी तरह के कोई परिशानी नहीं होने देते हैं और जनता के दुख सुप में हमेशा हैं और हमेशा रहेंगें इस बार चनौ है आपको क्या लगता है कि पंचाय तकी जनता आपके साथ किस तरह से खड़ी है? बिल्कुल आगे जिस तरह से खड़ी थी उससे जादे जादे बहुमत के साथ हम खड़े हैं और हमारे जनता भी हमारे साथ खड़ी है और अगले साल जिस सबसे मैंने जीता था उससे लगता हमको 20% उपर हमरे जीत हो रही है और जनता हमारे साथ है हम छेतर में घूम रहे हैं हमारे साथ और पुरा विश्वास है कि हम इस बार जीत रहे हैं जीत के फिर से मैदान में आ रहे हैं के दावे तो आप बड़े बड़ी कर रहे हैं कि विश्वार जीत क्यार है अगर आप पूझनता मौक्त देगी आप जी जाते है तो एस बार आप क्या सोचा इस बार हम सोचे हैं जिस तरह से अगले साल काम की हैं उससे बढ़ चल करके हम पंचायत में अपना काम करेंगे चाहें जिस तरह का कार्यों हो नली हो गली हो या पंचायत हो हर तरह का काम हम करेंगे जैसे पिछले बार करते आ रहे हैं उससे हम चाहेंगे तो उससे दोगोना हम काम करें हैं इसलिए जनता का प्यार मिल रहा है और जनता का भरोसा जो अभी तक तूटा नहीं है इस कारिकाल में आगे भी तूटने नहीं दूँगा यह मेरा जनता के साथ गरेंटी है यही गरेंटी के साथ मैं जनता के साथ खड़ा हूँ जैसा कि चोथे चरण का चुनाव मद्दान 27 मई को होने वाला है तो उस पर आप क्या खेंगे उस पर के संदेश दराशाएं 27 तारीक के जो मद्दान हो रहा है बहुत अच्छा धंग से होगा मेरे छेतर में मेरे गाउ में और बहुत अच्छा से सब भोटर एक एक बोट करेंगे मद्दान करेंगे और हमारे पक्ष में करेंगे यह मेरे पुरा जनता से विश्वास है और बहुत अच्छा धंग से च जो पूर्व में भी वो पंचाय समिधी सदस रह चुके हैं और इनका दावा है कि इस बार भी वो पंचाय समिधी सदस का सीट की दाविदारी पूरी तरह से कर रहे हैं और इनका कायना है कि जनता भी हमारे साथ है देखना ये है कि आगामी 27 में को जो चुनाओ है मद्दान होने वाने है उसमें इनका कितना समर्थन मिलता है और जनता इनके कितना साथ रहती है तो देखते रहे हमारे साथ कबरतिन सुपरज़क मैं मुहम्मद वसी